फ्रेंड्स नमस्कार, मैं हूं आपका फ्रेंड Kamal Nandlal और मैं आप सभी दर्शकों का welcome करता हूं आप ही के अपने चैनल Kamal Nandlal पर, यूट्यूब, फेसबुक और आईजीटीवी नेटवर्क पर। दोस्तों, हम आपके लिए लेकर आए हैं Kamal Nandlal का दैनिक राशिफल, आपका राशिफल। इस राशिफल में हम आपको बताएंगे मेष से लेकर मीन राशि के जीवन का हाल, साथ ही साथ आपको बताएंगे राशि अनुसार कुछ सिंपल से उपाय जो आपके लाइफ को सक्सेसफुल बनाए। पंचांग बताएंगे, दिन का हाल बताएंगे, आपका lucky number, lucky colour, lucky direction, lucky time बताएंगे और राशिफल के आखिर में आपको बताएंगे एक ऐसा स्पेशल उपाय जो आपके जीवन की किसी खास समस्या को चुटकियों में दूर कर देगा। तो चलिए राशिफल की शुरुआत करते हैं पंचांग के साथ में। तो दिन है रविवार का, तारीख है 13 मार्च 2022, फागुन शुक्ल दशमी पर चंद्रमा मिथुन राशि और पुनर्वसु यानी कि बृहस्पति के नक्षत्र में रहेंगे। दिन का लकी नंबर रहेगा चार, लकी कलर रहेगा ब्लू यानी कि नीला, लकी डायरेक्शन रहेगी नैऋत्य यानी कि साउथ वेस्ट। राहु काल रहेगा शाम को चार उनसठ से लेकर शाम को छः अट्ठाईस तक। होलाष्टक रहेंगे। रवि योग रहेगा सुबह छः तैंतीस से लेकर रात को आठ बजकर छः मिनट तक। सर्वार्थ सिद्धि योग रहेगा रात को आठ छः से लेकर अगले दिन सुबह छः बत्तीस तक। दिन का सबसे शुभ मुहूर्त रहेगा दोपहर को दो पैंतालीस से लेकर के सवा चार बजे तक। और विशेष क्या है, ध्वज योग है। ध्वज योग, झंडा जिसे कहते हैं ना, ध्वज योग। और इसमें भगवान विष्णु के पूजन का विधान है। देखिए, दशमी का दिन, दशमी तिथि, रविवार का दिन, पुनर्वसु नक्षत्र, ध्वज योग, भगवान विष्णु का पूजन होगा। और जो हमारा स्पेशल उपाय है वो भी भगवान विष्णु से ही जुड़ा हुआ बताएंगे आपके स्वास्थ्य में कैसे सुधार आएगा। उसके लिए राशिफल आपको आखिर तक देखना पड़ेगा। तो चलिए राशिफल की शुरुआत करते हैं। राशि नंबर एक मेष यानी कि एरीज के साथ में घरेलू कामकाज से परिजन संतुष्ट रहेंगे। आर्थिक मामलों में जोखिम लेने से बचें, सेहत पर ध्यान दें, ग्रह क्लेश से परेशान रहेंगे, दाम्पत्य में मधुरता बढ़ेगी। उपाय ये करें कि नाभि पर लाल चंदन लगाएं। दूसरी राशि वृष यानी कि टॉरस की बात करेंगे। कारोबार में नए मौके मिलेंगे, अनुभवी लोगों की सलाह से लाभ होगा, घरेलू कामों में भागदौड़ रहेगी, छात्र पढ़ाई में सफल रहेंगे, दाम्पत्य जीवन सुखमय रहेगा। उपाय ये करें कि दैनिक पूजा पाठ में लाल फूल चढ़ाएं। बात करेंगे तीसरी राशि मिथुन यानी जेमिनाई की। आर्थिक पक्ष जो है वो मजबूत रहेगा, पुराने मित्रों से मिलकर खुशी होगी, घरेलू कामों में सफल रहेंगे, घरेलू जीवन सुखमय रहेगा, परिजनों के साथ में डिनर करने जाएंगे। उपाय ये करें कि घर की पूर्व दिशा में दीपक करें। बात करेंगे चौथी राशि कर्क यानी कि कैंसर की। सामाजिक प्रतिष्ठा बढ़ेगी, तरक्की के मार्ग खुलेंगे, छात्रों को प्रतियोगी परीक्षा में सफलता मिलेगी, कार्यक्षेत्र में लोग सहयोग देंगे, घरेलू जीवन सुखी रहेगा। उपाय ये करें कि लाल पेन से धन लिखकर जेब में रखें।
बात करेंगे पांचवी राशि सिंह यानी कि लियो की। आर्थिक पक्ष मजबूत रहेगा, सेहत पर ध्यान दें, कारोबार में परेशानियों का सामना करना पड़ेगा, काम का बोझ कम होगा, सामाजिक कामों में भाग लेंगे। उपाय ये करें कि अजवाइन का सेवन करें। छठी राशि कन्या यानी वर्गों की बात करेंगे। रिश्तों में मधुरता आएगी, आर्थिक पक्ष ठीक रहेगा, घरेलू कामकाज आसानी से निपटेंगे, कारोबारी यात्रा सफल रहेगी, जीवन साथी से खुशखबरी मिलेगी। उपाय ये करें कि तांबे के लोटे से सूर्य को अर्घ दें। सातवीं राशि तुला यानी लिब्रा की बात करेंगे। नए काम में रुचि बढ़ेगी, अचानक व्यापार में धन लाभ होगा, आर्थिक मामलों में जोखिम ना लें, सेहत पर पूरा ध्यान दें, परिजनों के साथ समय बिताएंगे। उपाय ये करें कि पर्स में गेहूं के दाने रखें। आठवीं राशि वृश्चिक यानी कि स्कॉर्पियो की बात करेंगे। जीवन साथी की मदद से खास काम पूरे होंगे, जिम्मेदारियां सही तरीके से निभाएंगे, निवेश से लाभ होगा, राजनीति में प्रभाव बढ़ेगा, शत्रुओं से सतर्क रहें। उपाय ये करें कि लाल फूल गंदे नाले में बहा दें। नवी राशि धनु यानी कि सजिटेरियस की बात करेंगे। रिश्तों में मधुरता रहेगी, पारिवारिक जीवन सुखमय होगा, कार्यक्षेत्र में तरक्की के योग हैं, काम मन मुताबिक पूरे होंगे, कारोबारी काम में तारीफ मिलेगी। उपाय ये करें कि कलाई पर लाल धागा बांधें। बात करेंगे राशि नंबर 10 मकर यानी कि कैप्रिकॉन की। प्रॉपर्टी के मामले सफल रहेंगे, खास काम निपटाने में अधिक समय लगेगा, मानसिक उलझन रहेगी, गुस्से पर काबू रखें, घरेलू माहौल खुशनुमा रहेगा। उपाय ये करें कि धार्मिक चित्रों के निमित्त गुलाब की अगरबत्ती जलाएं। ग्यारहवीं राशि कुंभ यानी कि एक्वेरियस की बात करेंगे। व्यवसाय में निवेश से लाभ होगा, धन लाभ के योग हैं, सभी परिजन खुश रहेंगे, पारिवारिक तनाव मिटेगा, मित्र की मदद से कामकाज में सफल रहेंगे। उपाय ये करें कि चुटकी भर रोली जल प्रवाह करें। बारहवीं राशि मीन यानी पाइसेस की बात करेंगे। रुके हुए पैसे वापस मिलेंगे, आर्थिक पक्ष मजबूत रहेगा, करियर में अच्छी खबर मिलेगी, खास पारिवारिक काम पूरे होंगे, काम को टालने से बचें। उपाय ये करें कि गरीब महिला को तांबे का बर्तन दान करें। तो दोस्तों अब समय है आज के स्पेशल उपाय का, वो स्पेशल उपाय जो आपकी सेहत में सुधार लेके आएगा। देखिए दशमी की तिथि है, रविवार का दिन है, ध्वज योग है, पुनर्वसु नक्षत्र है बृहस्पति का। ऐसे में भगवान विष्णु के पूजन का विधान है, तो भगवान विष्णु का पूजन करें और क्या करें आप, विष्णु मंदिर में शहद और चंदन चढ़ाएं और इस पूरे प्रयोग में एक विशेष मंत्र का जाप करें, ओम मनुपालकाय नमः, जिसने मनु का पालन किया था। आश्वस्त करता हूं आपको, निश्चित रूप से सेहत में सुधार आएगा। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही, कल आपसे फिर मुलाकात होगी, तब तक देखते रहें आप ही का अपना चैनल Kamal Nandlal. इजाजत दीजिए, नमस्कार, नमः शिवाय।